My YouTube family, welcome back on my YouTube channel once again. काफ़ी टाइम बाद वीडियो बना रहा हूँ। तो भाई आज अपनी जो है hero की थर्ड जनरेशन वाली karizma लॉन्च हो चुकी है। तो वीडियो मैंने थोड़े टाइम के लिए इसलिए छोड़ दिया है कि यार आसपास मतलब मैं थोड़ा सा स्ट्रेस सा हो गया था, वीडियो पे इतनी चल नहीं रही थी, मैंने सोचा थोड़ा टाइम के लिए ब्रेक ही ले लेते हैं, वही सही है। लेकिन अब अगर हम बात करते हैं अपनी hero Karizma X M R two one zero two ten की, तो इसमें आपको जो है ना गजब गजब के इंजन की पावर देखने को मिल रही है, फीचर देखने को मिल रही है। और सबसे अच्छी बात यह है कि कंपनी ने प्राइस को काफ़ी लो किया है। अब ये जो प्राइस है ना ये आर एस टू हंड्रेड के जितना है, लेकिन आर वन फाइव और आर सी से काफ़ी सस्ती आपको ये बाइक पड़ेगी जहाँ तक मेरे को ये लग रहा है। लेकिन डिज़ाइन वाइज है ना मेरे को इतनी मतलब एक वाव वाला फील नहीं आया, लेकिन इंजन का पावर देख के और प्राइस को देख के मेरे को वाव ज़रूर से फील हुआ कि काफ़ी सस्ती बाइक है। इसका जो प्राइस है एक लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये है, जो कि एक्स शोरूम है। ऑन रोड जाते जाते वही आपको दो लाख पाँच हज़ार दो लाख के आसपास की बाइक पड़ जाएगी। सेकंड चीज़ मेरे को अच्छी लगी इंजन, इसमें आपको दो सौ दस सीसी का इंजन है, राउंड फिगर वही बात है कि दो सौ सीसी कैटेगरी की आपको बाइक देखने को मिलती है। सिक्स स्पीड गियर बॉक्स है, लिक्विड कूलिंग है, मेरे हिसाब से पहली बार कंपनी ने लिक्विड कूलिंग डाली है अपनी बाइक में। और यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स का फ़ायदा ये रहेगा कि आपको हाईवे पर टूरिंग में आपको काफ़ी अच्छी खासी क्रूजिंग स्पीड देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको fuel injection B S six phase two आपको देखने को मिल जाता है और पावर है twenty five point five B H P, भाई के टी एम में भी इतनी आपको देखने को मिलती है। और टॉर्क तो भाई के टी एम से भी ज़्यादा कर दिया इसमें, twenty point four N M का इसमें टॉर्क देखने को मिल रहा है। अभी तो मतलब पेपर्स पे तो पावर काफ़ी अच्छी लग रही है, लेकिन रियल मतलब रियल वर्ल्ड में कैसा कुछ ये परफॉर्म करेगी, क्या के टी एम को पिकअप में हरा पाएगी या नहीं हरा पाएगी, आप कमेंट डाउन करके ज़रूर से बताना। तो भाई मेरे को तो लग रहा है कि मतलब एक कड़ी टक्कर ज़रूर से दे देगी। यहाँ पर आपको रियर में मोनोशॉक मिल जाता है जो कि आप सिक्स स्टेप एडजस्ट कर सकते हो, गैस चार्ज है ये। और पीछे में आपको box step swing arm, steel trellis frame है, मतलब के टी एम के बाद तो मेरे को इसी बाइक में देखने को मिल रहा है, मतलब ये दो सौ तीन सौ सीसी की अपनी बाइक इसकी मतलब के टी एम के अलावा इस बाइक में देखने को मेरे को मिल रहा है। फ्रंट में टेलीस्कोपिक है क्योंकि प्राइस भी कहीं ना कहीं तो कट डाउन करना है भाई। और एक चीज़ मेरे को थोड़ी सी अजीब सी लग रही है इसके मिरर्स, तो कुछ चुभ रहे हैं भाई मिरर्स, तो अच्छे नहीं लग रहे मेरे को बिल्कुल भी। और जो हेडलाइट का डिज़ाइन है ना वो भी इनकी रिसेंटली जो इन्होंने जूम स्कूटी निकाली थी वैसे कुछ लग रही है मेरे को इसमें। बाकी क्लिप ऑन हैंडल बार है, एक कलर्ड आपको डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जिसमें आपको वही आपके सारे फीचर देखने को मिलते हैं, कौन से गियर में चल रही है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है, average speed, average fuel consumption, distance to empty, heat temperature bar और गियर इंडिकेटर आ जाएगा, service reminder, Bluetooth connectivity, call caller का नेम आ जाएगा, मैसेज आ जाएगा और turn by turn navigation system आपको देखने को मिल जाएगा इसमें। Six speed box, six speed gear box हो गया और स्टेप अप स्प्लिट सीट इसमें होगी और आपका स्प्लिट ग्रैब रेल्स इसमें मिलते हैं। फ्रंट में आपको मिलता है हंड्रेड मिलीमीटर का टायर, रियर में आपको मिलता है वन फोर्टी मिलीमीटर का टायर, एम आर एफ के रेव्स रेडियल टायर आपको इसमें देखने को मिलते हैं। फ्रंट में रियर में आपको वही सेवनटीन इंच का अलॉय व्हील आपको देखने को मिलेगा, dual channel A B S है और रियर में आपको मिलता है टू थर्टी मिलीमीटर की डिस्प्ले, बाइब्रिक का twenty percent brake caliper, golden colour में है, थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है। फ्रंट में आपको टू नाइन्टी एम एम के आसपास की मिलती है, वो मेरे को कंफर्म नहीं है, लेकिन आपको इतनी है कि थ्री हंड्रेड से कम है ये। और इसमें आपको फोर परसेंट बाइब्रिक के ब्रेक कैलिपर देखने को मिल जाते हैं। और ग्राउंड क्लियरेंस अप्रॉक्स आपको जो है वन फिफ्टी एम एम के आसपास का देखने को मिल रहा है। लेकिन बॉडी वेट मेरे को भी यार स्पेक्स है ना नेट पे अपलोड नहीं हुए तो वो मेरे को दिख नहीं पाए, लेकिन ऐसा लग रहा है कि बाइक गाड़ी का जो वेट है ना एक सौ साठ से लेके एक सौ पैंसठ किलोग्राम के आसपास का मिल जाएगा। और जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इस गाड़ी की वो मेरे को लग रहा है कि भाई बारह लीटर के आसपास की होगी, क्योंकि टैंक थोड़ा सा चंकी लग रहा है। और टैंक पे आपको जो डुअल टोन कलर स्कीम भी देखने को मिल जाती है। और सीट पर इस तरह की इसमें स्टिचिंग भी की गई है, वो जो डॉट पैटर्न वाला होता है वो इसमें की गई है। इस तरह के इसके रेयर पैनल के फुट हैंगर्स हैं सिल्वर कलर के। और जैसे कि आपको बताना भाई कैसे कुछ जो बाइक लगी है, अभी हाल ही में लॉन्च हुई है, अब जस्ट अभी लॉन्च हुई है, तो देखते हैं क्या कुछ जो मार्केट में रिस्पॉन्स होता है। लेकिन ये देखो आज के टाइम पे है ना इंजन से ज़्यादा तो लोग हैं ना वो लुक्स को देखते हैं, इसलिए आर वन फाइव आज तक बिक रही है। उसकी पावर भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी उसका प्राइस है ना काफ़ी ज़्यादा महंगा है, लेकिन उसके लुक्स भी आपको अच्छे मिल रहे हैं। यहाँ पर आपको प्राइस कम है, इंजन की पावर भी अच्छी है, लेकिन एक चीज़ थोड़ी सी मतलब मिस कर रही है वो इसके लुक्स। तो ये मेरी पर्सनल भाई मतलब एक मेरा ओपिनियन है कि मेरे को लुक्स अच्छे नहीं लगे इस गाड़ी के, लेकिन आपको जैसे भी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। हाँ ये चीज़ अच्छी है कि प्राइस कम है, पावर काफ़ी फाड़ू दे रखी है, फीचर्स में कंपनी ने कोई कमी नहीं छोड़ी है भाई, लेकिन थोड़ा सा डिज़ाइन मेरे को अच्छा नहीं लगा, बस ये मेरी अपनी एक अपना पर्सनल ओपिनियन है। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, अपना कमेंट में फीडबैक ज़रूर से देना, और चैनल पर नए हो तो यार वही बात है सब्सक्राइब कर देना। हालांकि आप लोग करते नहीं हो, ना ही फीडबैक देते हो, ना ही वीडियो को लाइक करते हो, तो प्लीज़ किया करो यार, जैसा भी आपको वीडियो लगे ना प्लीज़ अपना बताया करो।